नमस्ते दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे channel cook with Suman Rathore पे। आज हम बनाएंगे ये super healthy and delicious paneer stuffed moong dal chilla, जो बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। सबसे अच्छी बात यह है कि बच्चों को ये बहुत पसंद आता है क्योंकि इसमें हमने ढेर सारा पनीर डाला है जो कि बच्चों का फेवरेट होता है। तो इसे आप अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं। चीला बनाने के लिए सबसे पहले हम 150 ग्राम मूंग की दाल ले लेंगे और इस दाल को डाल लेंगे इस बोल के अंदर। अब दाल को आपको दो से तीन बार पानी से धो लेना है। तो देखिए मैंने दाल को धो लिया है। अब इसे हम भिगोएंगे, तो इसके लिए मैं इसमें पानी डाल रही हूँ। पानी आपको इतना डालना है कि दाल इसमें अच्छे से डूब जाए। अब हम क्या करेंगे, इसे तीन से चार घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि दाल हमारी अच्छे से भीग करके फूल जाए। तो देखिए पूरे चार घंटे बाद जो हमारी दाल है वो अच्छे से फूल गई है, आप देख सकते हैं एकदम सॉफ्ट हो गई है। तो अब आपको क्या करना है, इसका पूरा पानी निकाल देना है और दाल को अब हम पीसेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बड़ा जार ले लिया है। जार के अंदर हम ये दाल डाल देंगे। तो ये जितनी भी दाल है इस दाल को जार में डाल दें। अब मैं इसमें थोड़ी हरी मिर्च डालूंगी। तो दो मैंने हरी मिर्च ली है, ये हरी मिर्च डाल दें आप। एक इंच डाल देंगे अदरक का टुकड़ा और एक बड़ा चम्मच डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें मैं आधी छोटी चम्मच नमक डाल रही हूँ, तो ये नमक डाल दें। और एक चौथाई कप मैंने पानी लिया है, तो ये पानी डाल देंगे इसे पीसने के लिए। अब इसे आपको अच्छे से पीस करके एकदम फाइन पेस्ट बना लेना है। तो मैंने दाल को यहाँ पर अच्छे से पीस लिया है और इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बना लिया है। इसमें दाल का एक भी दाना आपको नज़र नहीं आ रहा होगा। तो इस तरह से इसे आपको पीसना है। अब इसे हम एक बोल में डाल लेते हैं। तो इस बोल में मैं इसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ। अब मैं डालूंगी इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच ही डाल देंगे हल्दी पाउडर। ये दोनों ही मसाले ऑप्शनल हैं। अब इन दोनों मसालों को हम बैटर के अंदर अच्छे से मिला लेंगे। तो इस तरह से आप इसे मिला लें। हल्दी से इसमें बहुत ही अच्छा कलर आएगा, जिससे हमारा जो चीला है वो बहुत अच्छा लगेगा। तो देख सकते हैं अब हमारा जो बैटर है वो कुछ इस तरह का है, काफ़ी गाढ़ा लग रहा है। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे हम। तो ये मैंने आधा कप पानी लिया है, इसमें से आधा पानी डाल दें। अगर पानी कम लगेगा तो बाद में और डाल लेंगे। इसे अच्छे से हम इसमें मिला लेते हैं। तो देखिए पानी को मैंने अच्छे से मिला लिया। अब आप देख सकते हैं जो हमारे बैटर की कंसिस्टेंसी है वो एकदम परफेक्ट है, ना तो बहुत गाढ़ा है ये, ना बहुत ही पतला है। तो चीले का बैटर एकदम तैयार है। अब फटाफट से हम स्टफिंग बना करके तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में डाल देंगे दो बड़े चम्मच तेल और तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल गर्म हो गया है तो इसमें मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच जीरा और एक डाल देंगे इसमें हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च। और जीरा और हरी मिर्च को हम थोड़ा सा चलाते हुए पाँच दस सेकंड के लिए पका लेंगे। फ्लेम को मैंने लो मीडियम रखा है।
तो ये हमारे पक गए हैं। अब इसमें मैं कुछ सब्जियां डाल रही हूँ। तो ये प्लेट में मैंने तीन सब्जियां ली हैं। एक मीडियम साइज़ की गाजर है बारीक कटी हुई, एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च है और एक मीडियम साइज़ का ही प्याज है। तो इन तीनों सब्जियों को आप इसमें तेल में डाल दें। अब इन सारी सब्जियों को हम लगातार चलाते हुए एक मिनट के लिए पका लेंगे। फ्लेम को आपको लो मीडियम रखना है, ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना है इन्हें, क्योंकि स्टफिंग में थोड़ी सब्जियां क्रंची ही अच्छी लगती है, थोड़ा क्रंच बना हुआ रहना चाहिए। तो एक मिनट पकाएं। तो एक मिनट के लिए मैंने इन सारी सब्जियों को पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे पनीर। तो ये मैंने 250 ग्राम पनीर लिया था, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो ये सारा पनीर डाल दें और पनीर को हम सब्जियों के अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग 10 से 15 सेकंड के लिए बस पकाएंगे, इससे ज़्यादा बिल्कुल नहीं पकाना है इसे आपको। तो देखिए मैंने इसे 15 सेकंड के लिए पका लिया है। अब इसमें हम नमक डालेंगे। तो एक छोटा चम्मच इसके अंदर आप नमक डाल दें और इस नमक को भी अच्छे से पनीर के अंदर आपको मिक्स करना है। ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, बस अच्छे से मिला लें। तो नमक को मैंने मिला लिया। अब ये स्टफिंग हमारी लगभग रेडी है। गैस को मैंने बंद कर दिया है। आखिर में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल दें, जिससे इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा। बहुत ही टेस्टी लगता है ये इसके अंदर। तो इसे भी मैंने अच्छे से मिला लिया। तो स्टफिंग एकदम रेडी है। अब इसे आपको अच्छे से ठंडा कर लेना है, उसके बाद इस्तेमाल करना है। तो अब चलिए चीला बनाते हैं। इसके लिए मैंने एक नॉनस्टिक तवा ले लिया है। तवा अच्छे से गर्म है तो इसके ऊपर लगा दें आप ये तेल, अच्छे से इसे ग्रीस कर लें। अब इसके ऊपर हम डालेंगे बैटर। तो बिल्कुल सेंटर में आपको इस तरह से बैटर को डाल के धीरे धीरे फैलाना है। तो जिस तरह से आप डोसा बनाते हैं ना, सेम उस तरीके से इसे पूरा फैला दे तवे के ऊपर। तो इसे मैंने फैला दिया। अब 15 से 20 सेकंड के लिए इसे आपको मीडियम फ्लेम पर पकाना है। तो 20 सेकंड बाद इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा तेल। तो एक छोटा चम्मच इतना तेल लिया है, जिसे मैं कॉर्नर्स में डालना है, ऊपर नहीं डालना है आपको। और फिर से इसे आपको 30 से 40 सेकंड तक पकाना है। तो 40 सेकंड बाद ये अच्छे से पक गया, तो इसे पलट देते हैं और पलट करके इसे थोड़ा पलटे से दबा दें और दूसरी साइड से भी एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर इसे आपको पकाना है। तो ये अच्छे से पक गया, तो बस इसे हम पलट देते हैं। अब आपको गैस को बिल्कुल कम कर देना है और इसके ऊपर डालनी है स्टफिंग। तो जो हमने पनीर की स्टफिंग बनाई थी उस स्टफिंग को डाल के आप इसे फैला दें और आधे पोर्शन पे ही फैलाना है, पूरे चीले पे नहीं फैलाना है इसे आपको। आप देख सकते हैं मैंने आधे पोर्शन पे इसे फैला लिया। अब इसे हम इस तरह से पलट देंगे और हाथ से थोड़ा दबा दें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो अब आप देख सकते हैं बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मूंग दाल चीला बना है। तो सेम इस तरीके से हम दूसरा चीला भी बना लेंगे। बहुत ही इजी होता है ये। बस थोड़ा सा बैटर सेंटर में डालना है और इसे गोल घुमाते हुए पूरे तवे पर फैला देना है। और जब ये चीला दोनों तरफ से पक जाए तब इसके ऊपर डाल देनी है ये पनीर की स्टफिंग और इसे फैला देना है और आखिर में इसे कर देना है फोल्ड। तो इस तरीके से जो हमारा पनीर स्टफ्ड चीला है ये बन करके तैयार हो जाता है। और सबसे अच्छी बात है कि ये टेस्टी होने के साथ साथ हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है।
तो इस तरह से आप इसे बना करके टमाटो केचप के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व करते हैं तो ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगता है। तो अगर दोस्तों आपको मेरी Recipe pasand aayi हो तो प्लीज़ video को like करना, साथ ही channel को subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।